दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Charging से रिलेटेड, यानी Mobile Phone Charging से रिलेटेड कुछ मिसकंसेप्शंस के बारे में, जो कि गलत फहमियां हैं, जो गलत धारणाएं हैं, जो लोग काफी पहले से बना करके रखे हैं और वो आज भी लागू करते हैं, जो कि आज की डेट में वो बिल्कुल मिसकंसेप्शन ही है, क्योंकि उस पर बहुत सारे काम हो चुके हैं, अपग्रेड हो चुके हैं, लेकिन आज भी लोग समझते हैं कि ऐसा करने से ऐसा हो सकता है। जैसे mobile को रात भर चार्ज में छूट जाता है तो mobile ब्लास्ट हो सकता है, उसको 100% ही चार्ज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या फिर पहले जीरो तक डिस्चार्ज करना चाहिए, उसके बाद उसको 100% तक चार्ज करना चाहिए। इस तरीके के बहुत सारे मिसकंसेप्शन है जो सभी को समझना चाहिए, जानना चाहिए, जिसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला भी बढ़ाएं, कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आपके कमेंट के आधार पर भी वीडियोस आती रहती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं। तो एक्चुअली बीते एक डेढ़ दशक में mobile टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में जबरदस्त विकास हुआ है, लेकिन फिर भी स्मार्टफोन को लेकर कुछ ऐसी भ्रांतियां हैं जो बेसिक फोन के जमाने से ही चली आ रही हैं। ऐसे ही कुछ भ्रांतियां हैं फोन की बैटरी और Charging को लेकर, जिन्हें लोग आज भी सच मानते हैं, जैसे कि रात भर Charging में लगाए रखने से फोन में विस्फोट हो सकता है और बैटरी को हमेशा 100% चार्ज करना चाहिए आदि। इस टाइप के बहुत सारे जो है आपको मिसकंसेप्शन देखने को मिल जाएंगे मार्केट में। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग बैटरी और Charging से जुड़े भ्रांतियां और उसके पीछे छिपी सच्चाई के बारे में बात करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ओवर Charging से phone blast की जो कहानी है ये आज के डेट में कितनी सत्य है, इस पर क्या कहता है साइंस, क्या कहती हैं कंपनियां। एक्चुअली बहुत से स्मार्टफोन यूजर्स का यह मानना है कि अगर उन्होंने रात भर फोन को Charging में लगाकर छोड़ दिया तो ओवर Charging की वजह से फोन में विस्फोट हो सकता है या फिर ओवर Charging की वजह से बैटरी खराब हो सकती है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह सिर्फ एक मिसकंसेप्शन है। अगर आप चाहें तो कई महीनों तक अपने फोन को Charging में लगाकर छोड़ सकते हैं, कुछ नहीं होगा, क्योंकि आज के स्मार्टफोन में उच्च सुरक्षा मानकों को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं। खास करके लिथियम आयन बैटरी वाले डिवाइसेस में तो सेफ्टी का बहुत ही अतिरिक्त ध्यान रखा हुआ है, क्योंकि lithium ion battery over charging को लेकर काफी सेंसिटिव होती है, इसीलिए इसमें बहुत ज्यादा विशेष ध्यान रखा गया है। आखिर वो ध्यान कैसे रखा जाता है, अगर हम इस पर बात करें तो इसके अंदर जो है ओवर Charging प्रोटेक्शन दी जाती है। जैसे कोई भी कंपनी यह नहीं चाहती कि उसके फोन में विस्फोट हो और मार्केट में उसका नाम खराब हो, इसीलिए हर कंपनी अपने फोन और बैटरी दोनों के अंदर टेम्परेचर सेंसर और ओवर प्रोटेक्शन सर्किट लगा करके रखती है। Over charging protection circuit phone को ओवर चार्ज होने से रोकता है। जैसे ही बैटरी 100% चार्ज होती है, यह पावर सप्लाई को बिल्कुल भी कट कर देता है, बंद कर देता है। लेकिन जैसे ही बैटरी 100% से कम होती है, पावर सप्लाई फिर से ऑन हो जाती है और बैटरी को चार्ज करने लगती है और बैटरी 100% पर आकर के रुक जाती है, फिर दोबारा से जो है उसकी पावर सप्लाई कट ऑफ हो जाती है। तो ये सिलसिला बार-बार चलता रहता है, यह क्रम तब तक चलता रहता है जब तक कि आप अपने फोन को Charging से हटा ना दें। यानी कि आपका फोन अगर महीनों तक भी Charging पे लगा रहेगा तब तक भी वह न तो आपका फोन कभी ओवर चार्ज होगा और न ही उससे किसी भी प्रकार का विस्फोट होगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फोन के अलावा इक्विपमेंट हैं जिसमें पावर हमेशा लगी रहती है, कभी उसको कट ऑफ नहीं किया जाता, फिर भी उसके बैटरी को कुछ भी नहीं होता। उसी प्रकार आज के डेट में स्मार्टफोन में यूज होने वाली बैटरियां भी हैं, क्योंकि उसके अंदर सर्किट ही कुछ ऐसा बनाया हुआ है। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ सेफ्टियां हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है, हम उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं टेम्परेचर सेंसर कैसे काम करता है। इसके अंदर ये भी बहुत ही अच्छा प्रोटेक्शन लगा हुआ है। एक्चुअली Charging के दौरान फोन में हीटिंग पैदा होती है जिससे फोन गर्म हो जाता है, इसीलिए फोन में टेम्परेचर सेंसर दिया जाता है जो फोन और बैटरी के तापमान पर हमेशा नजर बनाए रखता है। स्मार्टफोन निर्माता कंपनियों के मुताबिक Charging के दौरान फोन का तापमान 40 डिग्री तक पहुंचना बिल्कुल आम बात मानती हैं, बिल्कुल आम मानती हैं, उतना होगा ही होगा। लेकिन अगर तापमान इससे ऊपर चला जाता है तो तापमान का जो सेंसर है, जो टेम्परेचर जो सेंसर है, वो फोन के सेंसर को इन्फॉर्म करता है। उसके परिणाम स्वरूप जो है Charging को धीमी कर दिया जाता है, उसके परफॉर्मेंस को लो कर दिया जाता है, ताकि वो जो टेम्परेचर बढ़ रहा है वो कम हो सके, ताकि आपके फोन को नुकसान ना हो सके, आपके बैटरी को नुकसान ना हो सके। इसके लिए आप गर्मियों के मौसम में आपने अक्सर देखा होगा कि fast charging होने के बावजूद भी आपका जो फोन है वो काफी धीरे चार्ज होता है। यानी कि फोन जितना ज्यादा गर्म होता है वो उतना ही धीरे चार्ज होगा, क्योंकि उसकी Charging कैपेसिटी जो है, जो पावर है, जो एम्पियर है वो कम कर देगा, नहीं तो बैटरी फट सकती है, फोन खराब हो सकता है। अगर आपके कमरे में कूलर या फिर एसी लगा हुआ है तो वहां की अलग बात है, लेकिन जैसे ही हीट बढ़ा और वहां पर अगर आपने fast charging वाले फोन को भी लगाया तो उसकी Charging स्लो हो जाती है। वो सिर्फ इसीलिए होती है कि उसका प्रोटेक्शन सिस्टम काम कर रहा है, उसका टेम्परेचर सेक्शन काम कर रहा है, ताकि आपका फोन खराब ना हो सके, आपके फोन को किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो सके, आपकी बैटरी जो है खराब ना हो सके। इन सबको ध्यान में रखते हुए सारे के सारे प्रोटेक्शन दे दिए गए हैं, जिससे आप बिल्कुल सेफ होकर के mobile को यूज कर सकते हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं 0 टू 100% Charging का भी एक खेल चलता है मार्केट में। बहुत से स्मार्टफोन यूजर्स का यह मानना है कि बैटरी को हमेशा फुल चार्ज यानी 100% चार्ज करके रखना चाहिए और जब तक बैटरी पूरी तरीके से डिस्चार्ज यानी जीरो ना हो जाए तब तक आप उसको दोबारा चार्ज में नहीं लगाना चाहिए। इसके पीछे तर्क यह दिया जाता है कि इसके बैटरी की साइकिल लाइफ बढ़ती है और वह लंबी चलती है, लेकिन यह बात सत्य नहीं है। अगर स्मार्टफोन निर्माता कंपनियों की माने तो फोन की बैटरी को पूरी तरह डिस्चार्ज नहीं करना चाहिए। जब बैटरी का Charging लेवल 20% पर आ जाए तो उसे फिर से चार्ज पर लगा देना चाहिए और 80% से ज्यादा चार्ज नहीं करना चाहिए, यानी कि बैटरी को हमेशा 20 टू 80% के बीच में रखना चाहिए। इससे न सिर्फ बैटरी की हेल्थ अच्छी रहेगी बल्कि उसका जीवन काल भी बढ़ जाएगा, यानी कि उसकी लाइफ भी बढ़ जाएगी।
उससे होगा कुछ नहीं, बस बैटरी की लाइफ बढ़ेगी। लेकिन ऐसा नहीं कि 100% चार्ज करेंगे तो वो ब्लास्ट हो जाएगी या फिर काफी हीट हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, बस उसकी लाइफ थोड़ी सी ज्यादा बढ़ जाएगी। अब यहां पर एक और बात आती है कि अन्य कंपनी के चार्जर से फोन को चार्ज नहीं करना चाहिए। तो एक्चुअली बहुत से स्मार्टफोन यूजर यह सलाह देते हुए आपको मिल जाएंगे कि अगर आप फोन के साथ में आए हुए ओरिजिनल चार्ज की जगह किसी अन्य कंपनी का चार्जर इस्तेमाल करेंगे तो आपके फोन की बैटरी खराब हो जाएगी। इसीलिए हमेशा फोन के साथ आए हुए ओरिजिनल चार्जर का ही इस्तेमाल करना चाहिए। यहां तक कि फोन बनाने वाली कंपनियां भी यही कहती हैं, लेकिन यह सिर्फ आधा सत्य है, पूरा सत्य नहीं है। पूरा सत्य यह है कि आप किसी भी कंपनी का चार्जर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि वह ओरिजिनल होना चाहिए, कोई ब्रांड का होना चाहिए, ब्रांडेड होना चाहिए और उसके फोन के अनुकूल होना चाहिए। कहने का मतलब आपका जो ओरिजिनल जो चार्जर था उसका जो एम्पियर था, वोल्टेज और एम्पियर था, उसके आसपास का ही एम्पियर का चार्जर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके फोन का जो चार्जर था वो 20 वाट का था और दूसरा चार्जर आपको मिल गया 100 वाट का, तो उससे आप चार्ज करने लग जाएं। एम्पियर मिला जुला करके रखें तो कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी कंपनी का चार्जर हो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन एम्पियर का बहुत ज्यादा ऊपर नीचे होना यह फोन के लिए गलत है। मेन फंडा यहां पर काम करता है। तो इस तरीके से कुछ भ्रांतियां फैली हुई हैं मार्केट में, कुछ मिसकंसेप्शन है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें, चैनल के साथ बने रहें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।